Subscribe to SnbNews TV and press the bell icon.
इस बार पाकिस्तान में महंगाई के बीच लोग बकरीद का त्योहार मनाएंगे। पाकिस्तानी अवाम के लिए इस बार की बकरीद फीकी रहने की उम्मीद है, क्योंकि महंगे खाद्य पदार्थों से लोग रोजमर्रा की वस्तुएं भी नहीं खरीद पा रहे हैं। भारत से सभी तरह के व्यापारिक रिश्ते खत्म करने के पाकिस्तान सरकार के फैसले ने लोगों के लिए और ज्यादा मुश्किलें खड़ी कर दी हैं। पाकिस्तान में ज्यादातर सब्जियों की आयात भारत से ही होती है। ऐसे में इमरान सरकार के व्यापार न करने के फैसले का असर दिखना शुरू हो गया है। देश की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले कराची शहर में ही प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर जैसी सब्जियों की कीमतों में सबसे ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है। क्या घास खिलाने पर मजबूर करेगी सरकार? प्याज और टमाटर की कीमतों में बढ़ोतरी से लोगों का सरकार के प्रति गुस्सा देखने को मिल रहा है। रसोई का बजट बिगड़ने से परेशान महिलाओं का कहना है, बढ़ती महंगाई से रसोई में रोजमर्रा की जरूरतों का बजट बिगड़ गया है। कमाई तो बढ़ नहीं रही, लेकिन दूध, सब्जी से लेकर मीट तक सब कुछ महंगा होता जा रहा है। अब भारत से व्यापार बंद करने से चीजों के दाम और ज्यादा बढ़ेंगे। घर कैसे संभालें, समझ ही नहीं आ रहा, ये पाकिस्तानी महिलाओं का कहना है। प्याज बेचने वाले इफ्तिकार का कहना है, ईद में बाजार से रौनक गायब है, सब्जियों और प्याज के लिए भारत पर निर्भर है। हमें यकीन है कि प्याज अब और महंगी होगी। लोगों का कहना है कि इमरान खान हमें क्या खिलाना चाहते हैं, पता नहीं सरकार ने आखिर यह फैसला क्यों लिया। डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक कराची में अदरक और लहसुन चार सौ रुपये व तीन सौ बीस रुपये किलो की दर से बिक रहा है। वहीं तुरई एक सौ पचास रुपये प्रति किलो, लौकी एक सौ बीस रुपये प्रति किलो, बंद गोभी अस्सी रुपये प्रति किलो और शिमला मिर्च एक सौ बीस रुपये प्रति किलो की दर से बिक रही है। इसके हरी मिर्च एक सौ रुपये रुपये किलो, चीन से आयात होने वाली अदरक थोक बाजार में दो सौ अस्सी रुपये प्रति किलो, ईरान का लहसुन दो सौ चालीस रुपये किलो की दर से बेचा जा रहा है। दूध एक सौ आठ रुपये प्रति लीटर, दही एक सौ बाईस रुपये प्रति किलो, मटन एक हजार नौ रुपये प्रति किलो, केले एक सौ तीस रुपये दर्जन, सरसों का तेल दो सौ छियालीस रुपये प्रति लीटर, प्याज चौंसठ रुपये उनहत्तर पैसे प्रति किलो, टमाटर छियासठ रुपये प्रति किलो, चीनी सतहत्तर रुपये तीस पैसे प्रति किलो, केरोसिन एक सौ इक्यावन रुपये पच्चीस पैसे प्रति लीटर, एलपीजी सिलेंडर एक हजार तीन सौ बासठ रुपये पचास पैसे ग्यारह लीटर, पेट्रोल एक सौ तेरह रुपये अठारह पैसे प्रति लीटर, डीजल एक सौ सत्ताईस रुपये तीस पैसे प्रति लीटर।